Air India के एक विमान में बम होने की धमकी के बाद उसे केरल के thiruvananthapuram एयरपोर्ट पर उतारा गया। जानकारी के मुताबिक फ्लाइट छह सौ सत्तावन मुंबई से रवाना हुई थी। इसके बाद इसमें बम होने की बात सामने आई, लेकिन धमकी में कितनी सच्चाई है, इसकी जांच चल रही है। विमान को thiruvananthapuram एयरपोर्ट पर उतार लिया गया है। thiruvananthapuram एयरपोर्ट की ओर से बताया गया कि बम की धमकी मिलने के बाद पूरी तरह से आपातकाल घोषित कर दिया गया। विमान को आइसोलेशन बे में रखा गया है। सूत्रों के मुताबिक फ्लाइट सुबह करीब आठ बजे हवाई अड्डे पर उतरी। इसके बाद इसे एक आइसोलेशन बे में ले जाया गया। यात्रियों को सुबह आठ बजकर चवालीस मिनट पर विमान से सुरक्षित निकाल लिया गया। यात्रियों को असुविधा न हो, इस वजह से हवाई अड्डे पर परिचालन जारी है। विमान में एक सौ पैंतीस यात्री सवार थे। अभी यह जानकारी नहीं मिल पाई है कि धमकी किसने और कैसे दी। मामले की जांच की जा रही है। स्थानीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक विमान की विस्तृत तरीके से जांच की जा रही है ताकि बम का पता लगाया जा सके। मुंबई thiruvananthapuram फ्लाइट के पायलट ने एयरपोर्ट के एयर ट्रैफिक कंट्रोल को बम होने की जानकारी दी थी। इसके बाद ही एयरपोर्ट पर इमरजेंसी घोषित की गई। वैसे तो air india flight को सुबह आठ बजकर दस मिनट पर thiruvananthapuram एयरपोर्ट पर लैंड होना था, लेकिन बम की खबर को देखते हुए इसे जल्दी यहां लाया गया। विमान ने सुबह पांच बजकर पैंतालीस मिनट पर मुंबई एयरपोर्ट से उड़ान भरी थी। पायलट ने एयर ट्रैफिक कंट्रोल को बम की खबर दी। ये तो साफ हो चुका है, मगर अभी तक ये पता नहीं लगाया जा सका है कि पायलट को ये जानकारी कहां से मिली है। पुलिस जांच के बाद ही तस्वीर पूरी तरह से साफ हो पाएगी। thiruvananthapuram एयरपोर्ट ने बताया है कि इस घटना में कोई भी हताहत नहीं हुआ है। एयरपोर्ट पर कामकाज प्रभावित नहीं हुआ है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।